हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। दोस्तों यहाँ पर कार्यालय JILA GRAMIN VIKAS ABHIKARAN हजारीबाग की तरफ से नियुक्ति संबंधित विज्ञापन यहाँ पर जारी किया गया है। तो हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में पूरी डिटेल्स में इस विज्ञापन को देखने वाले हैं कि कौन-कौन से पद के लिए आवेदन मंगाए गए हैं, क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है, कैसे आवेदन कर सकते हैं आप, यहाँ पर सारी डिटेल्स में इस वीडियो में जानेंगे समझेंगे। तो दोस्तों अगर आप J L Jharkhand live channel में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स अगर वीडियो आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और चलिए हम यहाँ पर पूरी डिटेल्स में इस विज्ञापन को देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, कार्यालय JILA GRAMIN VIKAS ABHIKARAN हजारीबाग की तरफ से ये विज्ञापन यहाँ पर जारी किया गया है दो आठ दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है, दो अगस्त को यहाँ पर जो है वो आपका ये विज्ञापन जारी किया गया है। और मनरेगा के अंतर्गत संविदा के आधार पर जो है यहाँ पर प्रखंड कार्यक्रम प्राधिकारी, तकनीकी सहायक, सहायक अभियंता के समकक्ष, तकनीकी सहायक कनीय अभियंता के समकक्ष, लेखा सहायक, कंप्यूटर सहायक एवं ग्राम रोजगार सेवक के रिक्त पद पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन यहाँ पर प्रकाशित किया जा रहा है। तो ये आपको यहाँ पर ऑनलाइन ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है आवेदन देना है, जो कि झारखंड सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ पर जाकर आप आवेदन कर सकते हैं और इसके लिए आपको यहाँ पर जो है सौ रुपये का भुगतान करना होगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पर और भी डिटेल्स में देख लेते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ पर क्लिक करिएगा तो डायरेक्ट जो है आपका यहाँ पर ये पेज आपका ओपन हो जाएगा और वहाँ पर आप जो है आवेदन कर सकते हैं विज्ञापन पर क्लिक करके। तो चलिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि कौन-कौन से पद के लिए यहाँ पर विज्ञापन जारी किया गया है। तो पहला पद जो है वो कार्य, प्रखंड कार्यक्रम प्राधिकारी के पद पर है। कुल चार पदों पर नियुक्ति की जाएगी, जिसमें कि तीन जो है यहाँ पर जनरल कैटेगरी का होगा और एक जो यहाँ पर होगा आपका अति पिछड़ा वर्ग के लिए होगा। दूसरा पद जो है वो तकनीकी सहायक, सहायक अभियंता के समकक्ष पर नियुक्ति की जानी है। कुल चौदह सीट है, जिसमें कि सात सीट जो है यहाँ पर आपका अनारक्षित है। अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पर जो है वो कोई भी सीट नहीं है। अनुसूचित जाति के लिए दो सीट है, तीन सीट जो है यहाँ पर अभी आपका अति पिछड़ा वर्ग के लिए है। पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पर जो है वो दो सीट है। कुल जो है चौदह पदों पर नियुक्ति की जानी है। उसका तकनीकी सहायक कनीय अभियंता के समकक्ष कुल जो है यहाँ पर अट्ठाईस पदों पर नियुक्ति की जानी है, जिसमें कि आपका यहाँ पर तेरह सीट जो है आपका वो जनरल कैटेगरी का है, एक जो है यहाँ पर आपका अनुसूचित जनजाति के लिए सीट है, सात सीट जो है अनुसूचित अनुसूचित जाति के लिए है, अति पिछड़ा वर्ग के लिए एक है, तीन पद जो है यहाँ पर आपका पिछड़ा वर्ग के लिए है, कुल जो है वो अट्ठाईस है, ठीक है। और यहाँ पर अगला पद जो है वो लेखा सहायक के लिए है, कुल जो है दो पदों पर नियुक्ति की जानी है, एक सीट आपका यहाँ पर जनरल में है और एक सीट आपका यहाँ पर जो है वो आपका अति पिछड़ा वर्ग में है। कंप्यूटर सहायक के खुद कुल जो है यहाँ पर देख लीजिए छह पदों पर नियुक्ति की जाएगी, जिसमें जनरल के लिए तीन सीट है, एक सीट आपका यहाँ पर अनुसूचित जनजाति है और एक सीट यहाँ पर अनुसूचित जाति के लिए है और एक सीट यहाँ पर पिछड़ा वर्ग की यहाँ पर रिजर्व है, ठीक है। और अगला जो पद है वो ग्राम रोजगार सेवक के लिए है, कुल यहाँ पर पचपन पदों पर जो है वो नियुक्ति की जानी है ग्राम रोजगार सेवक के पद पर। तो यहाँ पर भी कैटेगरी वाइज सीट देख लीजिए, तो जनरल के लिए इसमें से यहाँ पर तीस सीट है, दो सीट आपका यहाँ पर अनुसूचित जनजाति के लिए है, अनुसूचित जाति के लिए यहाँ पर दस सीट है, आठ सीट आपका यहाँ पर अति पिछड़ा वर्ग के लिए है, पाँच सीट यहाँ पर आपका जो है वो पिछड़ा वर्ग के लिए है। कुल जो है यहाँ पर पचपन पदों पर जो है वो नियुक्ति की जानी है ग्राम रोजगार सेवक के पद पर, ठीक है। तो यहाँ पर लगभग देख लीजिए जो यहाँ पर पद हैं वो लगभग यहाँ पर नब्बे सौ के आसपास जो है वो नियुक्ति की जानी है, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है देख लीजिए जो प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के पद पर यहाँ पर जो शैक्षणिक योग्यता मांगी गई है वो सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से किसी भी संकाय में एक विषय में स्नातक होना चाहिए। प्रतिशत यहाँ पर जो रखा गया है वो पचास पचपन प्रतिशत, फिफ्टी फाइव परसेंट अगर आपका मार्क्स है तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर सामान्य स्नातक तथा वैसे स्नातक प्रतिष्ठा उत्तीर्ण जिनका स्नातक प्रतिशत पचपन प्रतिशत से कम है परंतु वे स्नातकोत्तर किए हुए हैं और उत्तीर्ण हुए तो आवेदन समर्पित कर सकेंगे। यहाँ पर सामान्य स्नातक तथा स्नातक प्रतिष्ठा में समतुल्य यहाँ पर जो है वो देख लीजिए स्थापित करने के लिए सामान्य स्नातक के प्राप्तांक में दस अंक घटा दिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर अतिरिक्त योग्यता रखी गई है जो कि तकनीकी योग्यता है यहाँ पर आपका, ठीक है, बीसीए या फिर पीजीडीबीए, एमबीए अगर किए हुए हैं तो यहाँ पर आपका ये अतिरिक्त योग्यता होगा। तकनीकी सहायक के लिए यहाँ पर देख लीजिए जो है शैक्षणिक योग्यता वो सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से सिविल संकाय में बीई या फिर बीटेक होना चाहिए, ठीक है, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग या फिर बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी जो है वो आपका यहाँ पर होना चाहिए। और यहाँ पर अतिरिक्त योग्यता जो रखी गई है एमटेक है, पीजीडीसीए है, एमसीए है, एमएससी है, ये सभी जो है अतिरिक्त योग्यता है। वहीं पर तकनीकी सहायक कनीय अभियंता के समकक्ष जो नियुक्ति की जानी है उसमें यहाँ पर जो है वो आ, सिविल संकाय में जो आपका यहाँ पर डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। और अतिरिक्त योग्यता जो आपका होगी यहाँ पर वो बीटेक होगा, B B B S B C A होगा, बी एस सी कंप्यूटर होगा, ये सभी जो यहाँ पर आपका वो अतिरिक्त योग्यता माना जाएगा। लेखा सहायक के लिए हम लोग यहाँ पर बात करें तो देख लीजिए स्नातक यहाँ पर होना चाहिए बी कॉम ऑनर्स से, ठीक है। कॉमर्स में जो बी कॉम ऑनर्स में ग्रेजुएशन करते हैं उनका यहाँ पर कम से कम पचपन प्रतिशत अंक के साथ यहाँ पर क्वालिफाई होना चाहिए, तो वे लोग यहाँ पर लेखा सहायक के पद के लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। उसके अतिरिक्त यहाँ पर जो है वो अतिरिक्त योग्यता यहाँ पर रखी गई है। और कंप्यूटर सहायक के लिए यहाँ पर देख लीजिए कंप्यूटर सहायक के लिए सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से जो है यहाँ पर निम्नांकित व्यक्ति आवेदन दे सकेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर BSc computer honours, BSc computer सामान्य, बीसीए सामान्य स्नातक उत्तीर्ण के पश्चात पीजीडीसीए उत्तीर्ण है तो वो यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं कंप्यूटर सहायक पद के लिए, जो यहाँ पर योग्यता रखी गई है। बाकी जो यहाँ पर है वो अतिरिक्त योग्यता रखी गई है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए ग्रामीण रोजगार सेवक के लिए, ग्रामीण रोजगार सेवक के लिए अनिवार्य योग्यता जो रखी गई है सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से इंटरमीडिएट या मैट्रिक परीक्षा के पश्चात किसी भी ट्रेड में आईटीआई मैट्रिक के पश्चात आईटीआई की स्थिति में आईटीआई के प्राप्तांक प्रतिशत को इंटरमीडिएट प्राप्तांक के प्रतिशत के समतुल्य समझा जाएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पर इंटर मैट्रिक और उसके बाद यहाँ पर इंटर किए हुए हैं या फिर इंटर के बाद यहाँ पर आप किसी भी ट्रेड में आईटीआई किए हुए हैं तो वो आपका यहाँ पर आ, आ, जो है वो इंटर का यहाँ पर मार्क्स जोड़ा जाएगा, ठीक है। बाकी चीज़ें यहाँ पर जो है वो अतिरिक्त योग्यता रखी गई है।
तो यहाँ पर उम्र सीमा जो रखी गई है वो देख लीजिए, कम से कम आपका जो है यहाँ पर एक एक दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है, एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को कम से कम आपका यहाँ पर अट्ठारह साल होना चाहिए। अधिकतम की बात करें तो जनरल के लिए पैंतीस वर्ष है, ओबीसी के लिए यहाँ पर सैंतीस वर्ष है और महिला जो अनारक्षित है, पिछड़ा एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए है, उनको यहाँ पर अड़तीस वर्ष अधिकतम उम्र से रखी गई है। और चौथा जो है यहाँ पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिला, पुरुष सभी के लिए चालीस वर्ष यहाँ पर अधिकतम उम्र सीमा रखी गई है। सैलरी की बात करें तो प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के लिए यहाँ पर सैलरी जो दिया जाएगा वो उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये दिया जाएगा। तकनीकी सहायक के लिए यहाँ पर जो सहायक अभियंता के समकक्ष होंगे उनको उन्नीस हज़ार दो सौ चौंतीस रुपये दिया जाएगा। तकनीकी सहायक कन्या अभियंता के समकक्ष जो होंगे वो उनको सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये दिया जाएगा। लेखा सहायक को दस हज़ार पाँच सौ रुपये दिया जाएगा। कंप्यूटर सहायक को दस हज़ार पाँच सौ रुपये दिया जाएगा और जो ग्राम रोजगार सेवक होंगे उनको साढ़े सात हज़ार रुपये यहाँ पर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर अलग अलग जो है पदों पर नियुक्ति की जानी है और सभी के लिए यहाँ पर जो आवेदन का शुल्क जो रखा गया है वो यहाँ पर सौ रुपये रखा गया है। ठीक है, सौ रुपये जो है आपको यहाँ पर आवेदन शुल्क जमा करना होगा। ठीक है, नियुक्ति की यहाँ पर नियम और शर्तें हैं, संविदा के आधार पर नियुक्ति की जा रही है कि एक वर्ष के लिए यहाँ पर किया जा रहा है। तो आवेदन जो है यहाँ पर ऑनलाइन पोर्टल पर जो जमा करना है वो पाँच आठ दो हज़ार इक्कीस से लेकर बीस आठ दो हज़ार बीस के बीच में आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये यहाँ पर आप सौ रुपये का शुल्क भुगतान करके ऑनलाइन यहाँ पर आवेदन जमा करना है। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ पर क्लिक करिएगा, पेज आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से आपको वहाँ पर फॉर्म में ये सभी चीज़ें भरनी होंगी, ऑनलाइन भरनी होगी। मैं यहाँ पर जो ये दिखा रहा हूँ ये आपको ऑफलाइन मोड में यहाँ पर दिखाया जा रहा है तो कि क्या क्या आपको वहाँ पर भरने होंगे। तो ये सभी चीज़ें आपको ऑनलाइन भरनी है ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि झारखंड सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट है नियुक्ति वाली। दोस्तों फिलहाल ये अपडेट्स थी, उम्मीद करता हूँ इसमें सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। कुछ भी डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और सारी जानकारी पा सकें।
यदि आप जेपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के लिए डाउनलोड करें आज ही हमारा।